नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। ये आपको बता दें कि दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal अपने शिक्षा मॉडल को लेकर, एजुकेशन मॉडल को लेकर हर जगह ढिंढोरा पीटते हैं। कहते हैं हमने बच्चों के लिए ये कर दिया, हमने बच्चों के लिए वो कर दिया, टीचर्स को हमें फिनलैंड भेजना है, हमारे जो एजुकेशन मॉडल है दुनिया का बेस्ट एजुकेशन मॉडल है। लेकिन उनके बेस्ट एजुकेशन मॉडल की पोल तो सरेआम कोर्ट में जो है खोली जा रही है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, केजरीवाल सरकार को Delhi High Court से जमकर फटकार लगाई गई है और ये फटकार आखिर किस कारण की वजह से लगाई गई है ये सुनकर आप हिल जाएंगे, क्योंकि जो केजरीवाल सरकार है वो हर जगह ये ढिंढोरा पीटती है कि हमने बहुत काम किया है, एजुकेशन के जो है पूरे क्षेत्र में हमने क्रांति ले आई है। Manish Sisodia क्रांतिकारी एजुकेशन मिनिस्टर है, लेकिन ये सारे ये जो पूरा माहौल, जो एनवायरनमेंट ये क्रिएट करते हैं उसकी सच्चाई अभी हम आपको बताने वाले हैं। और ये सच्चाई हाई कोर्ट के एक जज द्वारा फटकार लगाते वक्त सामने आ गई है। आखिर क्या कहा है Delhi High Court के जज ने, बता दें आपको, कोर्ट के केजरीवाल में जो केजरीवाल सरकार के द्वारा दायर एक मामले में ही सुनवाई हो रही थी, जहां पर वो टीचर्स को फिनलैंड भेजने की बात कह रहे थे और इसी दौरान कोर्ट ने केजरीवाल सरकार से पूछा कि बच्चों को किताब, कॉपी, कपड़े, जूते, मोजे और अन्य सामग्री देने का पालन क्यों नहीं किया। फिर से हम आपको बताते हैं, बच्चों को किताब, कॉपी, कपड़े, जूते, मोजे और अन्य सामग्री देने का पालन क्यों नहीं किया। यानी जिस बेस्ट एजुकेशन सिस्टम का ढिंढोरा पीटते हैं केजरीवाल, उसकी सच्चाई ये है कि बच्चों को न किताब दी जाती है ना कॉपी दी जाती है, तो बच्चे पढ़ेंगे किसमें, ना उन्हें यूनिफॉर्म दिया जाता है तो बच्चे स्कूल जाएंगे कैसे, जूते मोजे भी नहीं दिए जाते हैं तो आप समझ सकते हैं कैसा हाल है। जितनी सामग्री देने की बात कही गई थी, अलॉट करवाया गया था, उनमें से एक भी सामग्री बच्चों को नहीं दिया गया और कोर्ट ने ये फटकार लगाई कि आखिर क्यों नहीं दिया गया। आप आज के डेट में फिनलैंड भेजने के लिए आपके पास पैसे हैं, आप बोल रही हैं कि हम जाकर वहां प्रशिक्षण कराएंगे, बच्चों को अच्छी शिक्षा मिलेगी, तो फिनलैंड जाने के लिए आपके पास करोड़ों रुपए पड़े हुए हैं, लाखों रुपए पड़े हुए हैं, लेकिन बच्चों की जो बेसिक नेसेसिटीज है, किताब, कॉपी, जूता, मोजा, कपड़ा, ये देने के लिए आपके पास पैसे नहीं है। आखिर जब बच्चे रहेंगे ही नहीं, जब बच्चे स्कूल ही नहीं जाएंगे तो शिक्षक पढ़ाएंगे किसको? फिनलैंड से आने के बाद जो ट्रेनिंग लेंगे उस ट्रेनिंग का उपयोग कहाँ करेंगे? केजरीवाल के कार्यालय में? ये भी बड़ा सवाल है, क्योंकि बच्चे तो स्कूल नहीं जा पाएंगे, किताब कॉपी तो है नहीं, तो पढ़ेंगे क्या? तो ये जो अलग सी जो थ्योरी है फिनलैंड से सीख के आएंगे, उस थ्योरी को कैसे समझाएंगे? खाली क्लासरूम में बैठे हुए जो खाली जो बेंच है उनको, क्लासरूम की बात तो छोड़ देते हैं, क्लासरूम में तो इतने घोटाले किए गए जिन घोटालों की जांच अभी भी निरंतर जारी है। एक एक क्लासरूम जिनमें चार दीवार है उनके आंकड़े जो है पैंतीस लाख लाख रुपए में इन्होंने बनवाए हुए हैं। अब इसे लेकर कोर्ट ने इन्हें जमकर फटकार लगाई है। दिल्ली की सरकारी जो स्कूल है उनका हाल बेहाल है, क्योंकि जब न्यूयॉर्क टाइम्स में पेपर छपते हैं ये कहते हैं हमारे एजुकेशन सिस्टम का डंका बज चुका है, हमारे पेपर छपे, लेकिन पेपर छपता है तो पता चलता है कि पेपर में जो स्कूल दिखाए गए हैं वो मयूर विहार का सेंट मैरी स्कूल था, यानी वो कोई सरकारी स्कूल नहीं बल्कि एक प्राइवेट स्कूल था। तो आप सोचिए कि एजुकेशन सिस्टम का ये जो ढिंढोरा पीटते हैं बेस्ट एजुकेशन मॉडल का, उस बेस्ट एजुकेशन मॉडल की पोल किस तरीके से हर दिन जो है खुल रही है। और इसी बीच अब आपको बता दें, सरकारी जो दिल्ली की सरकारी स्कूल है उसमें बेहतर शिक्षा व्यवस्था के दावा करने वाली जो केजरीवाल सरकार है उसको हाई कोर्ट ने आड़े हाथ लिया है। केजरीवाल सरकार से Delhi High Court ने पूछा कि उनसे आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के छात्रों को मुफ्त किताबें, स्कूली ड्रेस देने के उनके पहले से के आदेश का पालन कथित तौर पर क्यों नहीं किया। एक और सवाल है यहाँ पर, हम आपको बताते हैं कि जब टीचर्स को भेजने की बात हुई फिनलैंड, उस दौरान arvind kejriwal और Manish Sisodia चीख चीख कर कह रहे थे कि क्यों हमें नहीं जाने दिया जा रहा है, BJP के बच्चे जो है प्राइवेट स्कूल में पढ़ेंगे, हमारे बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ेंगे, सरकारी स्कूल में ऐसा हाल कर रहे हैं, सरकारी शिक्षकों को जाने नहीं दे रहे हैं, गरीब बच्चे क्या पढ़ेंगे नहीं, गरीब बच्चा के तो गरीब बच्चे और सरकारी स्कूल जो आपके नियंत्रण में आता है, जिस पे सारा नियंत्रण आपका है, जिसकी जिम्मेदारी आपकी है, आपने काम क्यों नहीं किया है? यानी साफ तौर पर गरीब बच्चों के लिए आपका ये कैसा ये दोगला चेहरा है कि एक तरफ BJP पर निशाना साधने के लिए चीख चीख के कहते हैं कि सरकारी स्कूल में पढ़ने नहीं देंगे, गरीब बच्चों का कोई नहीं, गरीब बच्चों के लिए हम ऐसे शिक्षा दिलाएंगे, लेकिन उन्हीं गरीब बच्चों का संचालन जब आपके हाथ में है, जब उन्हें फ्री किताब, फ्री यूनिफॉर्म, जूते मोजा देने की बात कही गई है कोर्ट की तरफ से, तो अभी तक उसका पालन क्यों नहीं हुआ है? अभी आप फिनलैंड भेजने के लिए तत्पर है, सड़कों पर उतर आए हैं आप, एलजी के खिलाफ सड़कों पर उतरकर आपने प्रदर्शन किया है, लेकिन जो बेसिक चीज है, जो बच्चों को जरूरी है, जो सरकारी स्कूल पर निर्भर है, जो गरीब परिवार से है, जिनके पास प्राइवेट स्कूल के पैसे देने का ऑप्शन नहीं है, जो केजरीवाल सरकार की तरफ आस लगा के बैठे हैं, क्योंकि वो हर रोज देखते हैं कि केजरीवाल और उनके मिनिस्टर्स एक के बाद एक कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, कभी ट्वीट करते हैं, कभी बयानबाजी करते हैं, कभी मीडिया में बाइट देते हैं, बड़े बड़े होर्डिंग्स लगवाते हैं कि दिल्ली का बेस्ट एजुकेशन सिस्टम है और सरकारी स्कूल तो प्राइवेट स्कूल से भी बेहतर है। और ऐसे में सरकारी स्कूलों का हाल देखिए कि बच्चों को पढ़ने के लिए कॉपी किताब भी जो है मुफ्त में इनसे नहीं दिया जा रहा है, लेकिन फिनलैंड भेजेंगे ये स्टूडेंट जो है टीचर्स को इतने लाख रुपए खर्च करके फिनलैंड भेजेंगे, ट्रेनिंग कराएंगे, ट्रेनिंग करके आने के बाद क्या जब बच्चे स्कूल नहीं जाएंगे तो पढ़ेगा कौन? मुख्य न्यायाधीश सतीश चंद्र शर्मा और न्यायमूर्ति सुब्रमण्यम प्रसाद की पीठ ने कहा कि आखिर छात्रों को यह सामग्री क्यों नहीं उपलब्ध करा जा रही है। कोर्ट ने कहा, जब पहले ही दिल्ली सरकार को इस श्रेणी के छात्रों को मुफ्त किताब उपलब्ध आपूर्ति कराने का निर्देश दिया, फिर भी दिल्ली सरकार उसका अनुपालन क्यों नहीं कर रही है। बता दें कि हाईकोर्ट ने उक्त बातें तब कही है जब दिल्ली सरकार शिक्षा में गुणवत्ता को लेकर शिक्षकों को विदेश और ट्रेनिंग के लिए भेजने की बात कर रही है। वहीं दिल्ली के उपराज्यपाल ने सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों और में शिक्षक और शिक्षित कर्मचारियों की भर्ती और नियुक्ति दिल्ली अधिनियम सेवा चयन बोर्ड के जरिए करने को मंजूरी दे दी और इस कदम का मकसद नियुक्तियों में कदाचार को रोकना है। राजनिवास के अधिकारियों ने सोमवार को इसे बताया कि सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों के हर रिक्त पद के लिए बोर्ड तीन सदस्यीय समिति का गठन करेगी। जो दिल्ली में दो सौ सात सरकारी सहायता प्राप्त स्कूल है और जिनमें करीब आठ हजार तीन सौ स्वीकृत पद है। अब ऐसे में आप देखिए कि kejriwal का हाल कितना ज्यादा खराब है कि यहाँ पर ये एजुकेशन सिस्टम का ढिंडोरा तो पीटते हैं, लेकिन एजुकेशन सिस्टम की सच्चाई क्या है, जहाँ गरीब बच्चों को प्रॉपर जो है पढ़ने के लिए ना किताब कॉपी दी जा रही है, जो आर्थिक रूप से कमजोर है, चिल्ला चिल्ला के राजनीति करने के वक्त गरीबों पर राजनीति करते हैं, पुस्तक पर राजनीति करते हैं, एजुकेशन सिस्टम पर राजनीति करते हैं, और जब असल में उनके हाथ में पावर है। बहुत बड़ा एक सवाल है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, ऑक्सीजन की कमी के लिए केंद्र सरकार से आ, को कोसते हैं, महिलाओं की सुरक्षा प्रदान करने के लिए केंद्र सरकार से कोसते हैं, अब बच्चों को पुस्तक देने की बात है, इसके लिए भी BJP को कोसते हैं। तो एक मुख्यमंत्री पद पर विराजमान होने का आखिर क्या मतलब है जब हर चीज के लिए आप केंद्र सरकार और BJP को कोसते हैं। जो चीज़ आपके अंडर में है, जो चीज़ आप कर सकते हैं, जो सरकारी स्कूल आपके अंडर में है, जहां पर आप व्यवस्था ठीक कर सकते हैं, जहां बच्चों के लिए चीज़ें उपलब्ध करा सकते हैं, वहां पर आखिर आप काम क्यों नहीं कर रहे हैं? वहां पर बच्चे हताश क्यों हैं? वहां पर क्यों नहीं जो है बच्चों के लिए सारे काम किए जा रहे हैं? क्यों आपको दिल्ली की हाई कोर्ट द्वारा टोका जा रहा है जब इतना ही बेहतरीन तरीके से आप काम कर रहे हैं, जैसा कि आप दावा करते हैं, जैसा कि आप होर्डिंग में छपवाते हैं, जैसा कि आप एडवर्टीजमेंट करते हैं, जैसा कि आप चुनाव के दौरान जाकर वादे करते हैं, जैसा कि आप जो है सारे मिनिस्टर्स को आपने कहा है बोलने के लिए, जैसा कि आप अपने आप को क्रांतिकारी और Manish Sisodia को पूरे एजुकेशन अभी तक का देश का सबसे अच्छा आप एजुकेशन मिनिस्टर बताते हैं, जब इतना ही सब कुछ अच्छा है दिल्ली में, जब दिल्ली में हर चीज़ इतनी बेहतर है, खासकर एजुकेशन सिस्टम के मामले में हर चीज़ इतना परफेक्ट है, क्रांतिकारी मिनिस्टर है अगर Manish Sisodia, तो ये बेसिक चीज़ों के लिए दिल्ली कोर्ट से आपको फटकार आखिर क्यों लगाई जा रही है, ये बड़ा क्वेश्चन मार्क है, जिसका जवाब होपफुली aam aadmi party की तरफ से दिया जाएगा, क्योंकि मुद्दे पर बात करने की इनकी आदत नहीं है, बहुत घुमा फिरा कर बातें करते हैं। अब ऐसे में ये सवाल उठ रहे हैं और इन सवालों के जवाब aam aadmi party की तरफ से कब तक आएगा, क्या कुछ प्रतिक्रिया रहेगी, उससे भी हम आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए हमने आपको ये पूरा मामला बड़े विस्तार से बताया कि पूरा मामला क्या है, और अब इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें। धन्यवाद।